Hello guys, so let's discuss about chain grate stoker. Stoker एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है कोल को एफिशिएंट बर्न करने के लिए। काफ़ी सारे टाइप्स के स्टोकर को यूज़ किया जाता है। First of all overfeed stoker and underfeed stoker, ये दो मेन एग्जांपल है, दो प्रिंसिपल बेस्ड एग्जांपल कि कैसे कोल का फीडिंग रहेगा एंड कंबशन के लिए जो एयर की रिक्वायरमेंट है उसे सप्लाई किया जाएगा। Now overfeed stoker है, उसका दो अलग टाइप्स है, उसके दो टाइप्स है। travelling grate stoker जिसमें chain grate stoker and bar grate type stoker का यूज़ किया जाता है, यानी कि ये दो अलग अलग सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। एंड सेकंड है स्प्रेडर स्टोकर। सो यहाँ हम travelling grate stoker में CHAIN GRATE STOKER के बारे में डिस्कस करेंगे। एक टाइप है ये OVERFEED STOKER का। OVERFEED STOKER यानी कि जो कोल है उसका फीडिंग हम ऊपर से करेंगे, OVERFEED ऊपर से फीडिंग करें कोल का एंड नीचे से एयर का सप्लाई करेंगे। ये हुआ OVERFEED STOKER। यहाँ पर उसका कंस्ट्रक्शन कैसा है उसके बारे में बात करते हैं। CHAIN GRATE STOKER, ये नाम हमें सबसे पहले जब हमारे दिमाग में आया तो हमें पता चल जाना चाहिए कि चेन ग्रेट, यहाँ पर जो ग्रेट है वो चेन से कनेक्टेड होगा और ये पूरा यहाँ से मोशन में चेन ट्रांसफ़र हो रही है। जैसे ही travelling grate stoker है, यानी कि ग्रेट यहाँ पर ट्रैवल करेगा। सबसे पहले ग्रेट क्या है, तो ग्रेट कोल को सरफेस प्रोवाइड करता है बर्न करने के लिए। सो ये सरफेस है, ये जिसे ग्रेट कहा जाता है। नाउ यहाँ पर दो स्प्रोकेट्स अवेलेबल हैं। ये स्प्रोकेट्स के ऊपर चेन इस तरह से जैसे कन्वेयर रोटेट होता रहता है पुलियों के आजू बाजू, उसी तरह से यहाँ चेन इस तरह से ट्रांसफ़र होती रहेगी। उसके साथ ग्रेट कनेक्टेड है, सो ग्रेट भी यहाँ पर मूवेबल है, ग्रेट भी मूव करता रहेगा। ओके, ये हमें समझना है। तो हमने जैसे यहाँ पर देखा कि ये उसकी ही एक अरेंजमेंट है जिसे हमें आसानी से समझ में आ जाए। ये चेन से कनेक्टेड ये ग्रेट है, ग्रेट के नीचे से फोर्सफुली फैन के यूज से एयर को फ्लो किया जाएगा जिससे कंबशन प्रॉपर हो। नाउ तो ये इस तरह से चेन के साथ यहाँ ग्रेट रोटेट होता रहेगा। ऊपर से कोल हॉपर के थ्रू हम कोल का फ्लो करेंगे। जो कोल, जो रॉ मटेरियल है कोल का जिसे हम बर्न करने वाले हैं, वो यहाँ से हम उसे प्रोवाइड करेंगे, फीड करेंगे। सो ये हुआ OVERFEED STOKER का टाइप, ये हम समझ गए। नाउ जो प्राइमरी एयर की रिक्वायरमेंट है कि जो इनकंडेसेंट कोल है, यानी कि जो कोल बर्न हो रहा है उसको बर्न करने के लिए जो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो प्राइमरी एयर हम नीचे से सप्लाई करेंगे। यहाँ जो ग्रेट में बीच बीच में जो जगह है वहाँ से फोर्सफुली एयर नीचे से हम प्रोवाइड करेंगे। सो, जैसे हमने यहाँ पर ये प्रिंसिपल की बात की थी कि भाई किस तरह से यहाँ ये पूरा कंबशन होता है, सो, वही यहाँ हमें समझकर आगे बढ़ना है।
ऑलरेडी मैंने एक वीडियो वहाँ उसके लिए बना दिया है। फिर यहाँ पर कोल जैसे ही कंबशन होगा, जो सेकेंडरी एयर, जो ऑक्सीजन जब ऊपर पहुँचेगा तो ऑक्सीजन नहीं रहेगा। जो इनकंडेशन कोल है वहाँ रिएक्शन कर कर carbon monoxide and carbon dioxide में कन्वर्ट हो चुका होगा। सो, जो सेकेंडरी एयर की हमें रिक्वायरमेंट रहेगी, जो यहाँ पर फ्लेम्स जनरेट होंगी उसको रैपिडली फायर करने के लिए, जो फ्लेम्स का टेम्परेचर है वो हाई हमें इंक्रीज करने के लिए हम सेकेंडरी एयर का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर सेकेंडरी एयर पोर्ट्स अवेलेबल हैं जहाँ से सेकेंडरी एयर को सप्लाई किया जाएगा और वो एक टर्बुलेंस प्रोवाइड करेगा जिससे जो फ्लेम्स है वो रैपिडली फायर होगी और जो फ्लेम्स का टेम्परेचर है वो हाई हम अचीव कर पाएंगे। एंड जो यहाँ से हम कोल फीड कर रहे हैं वो भी बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा और उसकी मदद से जो यहाँ फ्लू गैसेस कोल में से जनरेट होंगे वो हॉट हो जाएंगे, काफ़ी उसका टेम्परेचर हाई मिल जाएगा हमें। एंड फिर वो फ्लू गैसेस को हम बॉयलर में जो वाटर ट्यूब्स है उसके सराउंडिंग में पसार करेंगे, उसके सराउंडिंग में फ्लो करवाएंगे, जिससे जो लिक्विड वाटर है उसे हम स्टीम में कन्वर्ट कर पाएंगे एंड अल्टीमेटली हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पाएंगे। नाउ ये यहाँ पर सब डिनोशन है। अगर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाए तो हमें सारी चीज़ें यहाँ पर डिनोट भी करनी है, जैसे कि चेन ग्रेड, यानी कि जो ये चेन है उसके साथ ग्रेड भी बंधा हुआ है। यहाँ एयरपोर्ट्स है प्राइमरी एयर के लिए, सो ये नीचे से हम प्राइमरी एयर सप्लाई करेंगे यहाँ प्रॉपर कोल का कंबशन करने के लिए। जब फ्लेम्स है उसका हाई टेम्परेचर अचीव करने के लिए, रैपिड फायर के लिए हम सेकेंडरी एयर प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि जो नीचे से एयर आएगी ऊपर वहाँ ऑक्सीजन नहीं बचेगा ऊपर आते समय। सो यहाँ पर रैपिडली फायर करने के लिए हम सेकेंडरी एयर की अरेंजमेंट हमने कुछ सिस्टमेटिक अरेंजमेंट की होगी, सो उससे हम ज़्यादा हाई टेम्परेचर अचीव कर पाएंगे। यहाँ कोल का हॉपर है, ये इस तरह से पूरा चेन ग्रेट रोटेट हो रहा है, जो चेन गेट ग्रेड है वो ट्रैवल कर रहा है। जब ये कंबशन करके यहाँ पर जो कोल की जो राख बचेगी, जो एसिस बचेंगे, जो अनबर्न कोल है, जो अनबर्न कोक है वो यहाँ नीचे एस हॉपर के थ्रू कलेक्ट हो जाएंगे, एस स्टोरेज में कलेक्ट हो जाएंगे। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ क्लिंकर जैसा वर्ड आएगा। तो क्लिंकर यानी कि जो अनबर्न कोल है, जो कोल को बर्न करने के बाद जो अनबर्न मैटर बचा हुआ है, जो बर्न नहीं हुआ है, सो या जिसे आप राख, हम राख कह राख कह सकते हैं। तो ये ये चीज़ है। नाउ आगे एडजस्टेबल फ्यूल ग्रेड है, यहाँ हम जो फ्यूल प्रोवाइड, जो कोल प्रोवाइड कर रहे हैं वो एडजस्ट भी कर सकते हैं। एंड उसके बाद उसके कुछ एडवांटेजेस के बारे में बात करें chain grate stoker में, तो it is simple in construction, cost है इसका लो है, ये सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है पूरी, क्योंकि जब यहाँ कोल हम फीड करेंगे वो बर्न होते होते यहाँ नीचे अपने आप ही ट्रैवल कर रहा है पूरा चेन स्प्रोकेट, तो यहाँ से नीचे गिर जाएगा। सो एस ऑटोमेटिकली कलेक्ट हो जाएगी। यहाँ से हमें एस को रिमूव करने की कोई इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरियात नहीं है। Maintenance cost is low, it is reliable. Rate of heat release can be controlled by the speed of stoker. अगर हम स्टोकर को धीमे धीमे रोटेट करेंगे तो हो सकता है कि जो हीट ट्रांसफ़र रेट है वो बढ़ जाएगा, जो फ्लू गैस जो कोल का कंबशन है वो इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि एक न एक जगह पर वो बचा रहेगा। Ash crusher are not required, high heat rate of energy released. Disadvantages क्या है? The temperature of pre heated air is limited to 180 degree Celsius. जो हम एयर फीड कर सप्लाई कर रहे हैं उसका टेम्परेचर 180 डिग्री सेल्सियस रहेगा। There is a loss of fine coal which drops along the with edge. कभी ऐसा भी हो सकता है कि जो हमने रॉ मटेरियल जो फाइन कोल्स कोल यहाँ पर प्रोवाइड किया है वो बर्न ना भी हो और अनबर्नट कोल जो रॉ मटेरियल है वो बिना जले ही एस होपर में यहाँ पर चला जाए, ऐसा भी हो सकता है। And then quantity of coal carried out on the grate is small. अगर ये यहाँ पर देखें तो जितना ग्रेट की साइज जितनी बड़ी होगी उस हिसाब से हम कोल यहाँ पर सप्लाई कर पाएंगे। सो, यहाँ पर ये मिनिमम जो अमाउंट है वो हम बढ़ा नहीं सकते। सो, ये लो जिसका जिस power plant की कैपेसिटी कम हो उसके लिए ये हम chain grate stoker का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमें हाई कैपेसिटी वाले कैपेसिटी वाले thermal power plant में हाई हीट जनरेशन रेट चाहिए होगा, सो ये वो फुलफिल नहीं कर पाएगा ये इंस्ट्रूमेंट, ये पूरी systematic arrangement. The clinker troubles are very common. Clinker यानी कि जो एस जनरेट हुए, जो अनबर्न्ट मैटर है वो जनरेट होंगे, तो उसे तो हम नहीं अवॉइड कर सकते। तो ये सारी चीज़ें हैं chain grate stoker, जो कि एक overfeed stoker का एग्जाम्पल है। ये भी हमें एमसीक्यू के लिए याद रखना है। And all the best guys.